धारा 370 हटने के बाद देश भर से बड़ी संख्या में निवेशक जम्मू कश्मीर आ रहे हैं। जम्मू कश्मीर सरकार मुस्लिम समुदाय के युवाओं को रोजगार के साथ साथ स्वरोजगार देने का प्रयोग कर रही है। मुस्लिम समुदाय के युवाओं को रोजगार और उद्यमिता का पाठ पढ़ाने के लिए कई उद्यमियों को कश्मीर बुलाया जा रहा है। स्थानीय युवाओं को उद्यमिता विकास का पाठ पढ़ाने के लिए नागपुर के उद्यमी प्यारे खान को भी जम्मू और कश्मीर की राजधानी श्रीनगर में आमंत्रित किया गया।
बड़ी संख्या में स्थानीय कश्मीरी युवाओं ने उद्यमिता सीखने के लिए जम्मू कश्मीर के पुलवामा जिले के पंपोर में उद्यमिता विकास संस्थान जेकेईडीआई में कार्यक्रम में भाग लिया। प्रशांत गोयल, प्रधान सचिव उद्योग और वन्यजीव विभाग जम्मू और कश्मीर सरकार, एजाज अहमद भट्ट, निदेशक जेकेईडीआई इस अवसर पर उपस्थित थे। इस अवसर पर उद्यमी प्यारे खान ने युवा मुस्लिम महिलाओं को उद्यमिता के लिए आगे आने का मार्गदर्शन किया। इस मौके पर प्यारे खान ने इस सफर का भी खुलासा किया कि किस तरह बेहद विपरीत परिस्थितियों में उन्होंने अपना बिजनेस शुरू किया। कश्मीर में पिछले कुछ दशकों से अशांति है, अक्सर कर्फ्यू और पथराव की घटनाएं होती थी, इसलिए स्थानीय लोगों को स्वरोजगार के अवसर नहीं मिले। इसके अलावा लगातार अशांत वातावरण के कारण सिबिल नामक स्थानीय उद्यमियों की बैंक खाता रेटिंग खराब हो गई। इससे स्थानीय उद्यमी संकट में थे और वैकल्पिक रोजगार उपलब्ध नहीं हो पा रहे थे। लेकिन अब देश भर से कई उद्यमी जम्मू कश्मीर में निवेश करने आ रहे हैं, ऐसा उद्यमी प्यारे खान ने कहा। कश्मीर से धारा 370 हटने के बाद अब कोई भी कश्मीर जाकर जमीन ले सकता है और व्यापार कर सकता है। प्यारे खान ने इस दौरान कहा कि वह भी जल्द ही कश्मीर में निवेश करेंगे। जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाए जाने के बाद आतंकवाद पूरी तरह खत्म हो गया है। हमने रात में और आधी रात में कश्मीर के कई हिस्सों की यात्रा भी की है। प्यारे खान ने आगे कहा कि वर्तमान में स्थानीय लोगों में किसी भी तरह के आतंकवाद का भय नहीं है। जेकेईडीआई के निदेशक एजाज अहमद भट्ट ने कहा कि कश्मीर में शांति है। अब देश भर से कई निवेशक जम्मू कश्मीर आ रहे हैं। Bureau report, BCN news.